अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV चैनल पर आप लोगों को मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों आप लोगों को शायद पता ही है, हम रोज़ संडे Sunday Comment Box लेकर आते हैं सिर्फ आपके लिए। तो आप लोगों से बहुत सारे लोग हमें कमेंट करते हैं और कमेंट करके सवाल पूछते हैं, तो जिस क्वेश्चंस का आंसर मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों सवाल तो हमें बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन उनमें से कुछ क्वेश्चंस मुझे समझ में आते हैं और कुछ क्वेश्चंस बिल्कुल समझ में नहीं आते हैं। क्यों नहीं आती है वो आपको वीडियो के अंदर समझ में आ जाएगा। तो आज हमने कुछ कमेंट्स जो इम्पोर्टेंट कमेंट्स है वो हमने ड्रॉप किया है। कुछ कमेंट्स जो है वो मैं ड्रॉप नहीं कर पाया क्योंकि दोस्तों जो कमेंट करके क्वेश्चंस पूछा गया है उसका कोई मतलब ही नहीं निकलते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि दोस्तों Comment Box में बहुत सारे कमेंट्स आते हैं और बहुत सारे लोग बहुत तरह के सवाल करते हैं। उन सवाल से आपको बहुत सारे नॉलेज भी मिलता है एक ही वीडियो के अंदर। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, मतलब हमारे चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए इसकी वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन किया गया है वो है राहुल केवात, भैया मेरा नाम अंजलि है और मुझे खरगोश खरीदना है, तो अभी ठंड हो रही है तो ठंड में मारेगा तो नहीं है ना? rabbit का स्मॉल बच्चे लूँगी, मतलब वो खरगोश के छोटे बच्चे खरीदना चाहते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर बोलना चाहता हूँ कि आप खरगोश के बच्चे खरीदें, दो मंथ के जो बच्चे हैं उनको। दो महीने के नीचे के बच्चे अगर आप खरीदेंगे तो मरने का बहुत ही चांसेस रहता है, क्योंकि बहुत सारे khargosh ke bacche ऐसे होते हैं जो अपनी माँ का दूध दो मंथ तक पीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है राहुल कुमार, सर rabbit का बेबी एक दिन में कितनी बार दूध पिलाना चाहिए? सिर्फ आप दो बार पिलाइए, सुबह और शाम। इससे आपका khargosh ka bachcha हेल्दी रहेगा, ग्रोथ भी अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है राजेश राजेश्वरी दुर्वे, मुझे रेडिट खरीदना है। तो ये देखिए यहाँ पर लिखा गया है रेडिट, मतलब rabbit लिखना चाहता था लेकिन रेडिट हो गया, टाइपिंग मिस्टेक है। तो इसलिए मैंने बोला था कि बहुत सारे कमेंट हम ड्रॉप नहीं कर पाते हैं सिर्फ इसकी वजह से। जो सवाल पूछते हैं वो क्लियरली नहीं होते हैं, तो इसलिए हम उन कमेंट्स को ड्रॉप नहीं करते। तो उन्होंने क्वेश्चन किया है, मुझे rabbit खरीदना है, वो अभी तीन वीक के है, तो मुझे कितने दिन बाद खरीदूँ? तो इससे पहले मैंने एक कमेंट का रिप्लाई दिया, आप khargosh ke bacche खरीद सकते हैं सिर्फ दो मंथ के बच्चे, उसके नीचे के बच्चे मत खरीदें। नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है हितेन कहार, अगर rabbit के हेयर में खाने में आ जाए तो क्या होगा?
दोस्तों देखिए, अगर कोई भी जानवर का जो हेयर है मतलब बाल है वो खाने में आ जाए तो, और खाने के साथ अगर आपके गोडाउन के अंदर चले जाए तो आपके पेट के समस्या जो है वो हो सकता है। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आप अगर कोई एनिमल्स को टच कर रहे हैं, मतलब गोद में उठा रहा है, तो उससे बाद आपकी जो हैंड है वो साबुन से अच्छी तरह वॉश कीजिए, उसके बाद खाने के लिए बैठे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है समर अंसारी, उन्होंने क्वेश्चन किया है, भाई सिंगर खरगोश बच्चा देता है, कुछ समझ में आ रहा है? वो शायद लिखना चाहता था कि सिंगल rabbit, तो इधर हो गया सिंगल rabbit, कोई बात नहीं, मैं समझ लिया। तो तो देखिए, आप खरगोश एक नहीं पाल सकते हैं मेरे हिसाब से। एक खरगोश पालना मेरे हिसाब से गलत है, क्योंकि दोस्तों सिंगल जो rabbit रहता है वो अकेले रहने में बोरिंग फील करता है, डिप्रेशन में चले जाते हैं, जो उनकी हेल्थ के लिए बहुत ही नुकसानदायक होते हैं। तो I am extremely suggesting you, आप कभी भी एक rabbit मत खरीदें, एक पेयर खरीदें। अगर आप एक पाल सकते हैं तो दो भी पाल सकते हैं, कोई बात नहीं। तो इसलिए आप दो खरगोश ज़रूर खरीदें। नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है फातिमा शेख, आप खरगोश लाना कहाँ जा रहे हो? दोस्तों कुछ दिन पहले हमने एक ब्लॉग बनाया था कि मैं खरगोश खरीदने जा रहा हूँ। अगर आप वो ब्लॉग को मिस किया है तो आई बटन पर मैं दे दूंगा, वो आप देख सकते हैं। दोस्तों मेरा एक सब्सक्राइबर है जिसका नाम है मनीषा दास, तो उसके घर में ढेर सारा खरगोश है। तो सिर्फ सब्सक्राइबर नहीं, मेरा दोस्त भी है, और अगर फैंस का हो तो भी गलत नहीं होगा। तो उनके घर मैंने गया था खरगोश खरीदने के लिए, चार खरगोश खरीदा, तीन फीमेल खरगोश खरीदा और एक मेल, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है किंग निंजा, सर मेरा rabbit बच्चा को दूध नहीं पिलाती है, मैं क्या करूं? दोस्तों इस टॉपिक पर हमने टोटली दो वीडियो बनाए हैं, तो अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हैं तो आई बटन पर दे दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो वहाँ पर मैंने अच्छी तरह समझाया कि अगर कोई मादा खरगोश अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाती है तो कैसे पिलाना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है निदेश कौशिक, सर मेरा खरगोश के बाल बहुत झड़ रहे हैं, मैं क्या करूं? दोस्तों सबसे पहले आपको रीज़न ढूंढना होगा कि आपकी खरगोश के बाल झड़ रहे हैं। तो सबसे पहला जो रीज़न होते हैं वो है विटामिन सी की कमी की वजह से होते हैं। अगर कोई दो खरगोश आपस में झगड़ा करते हैं उस वक्त भी बाल झड़ जाते हैं, और हार्मोन की चेंजेस के समय भी बाल झड़ जाते हैं। एंड साल में तो दोस्तों दो या चार बार तो खरगोश के बाल झड़ जाते हैं। तो अगर आपको इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं आपको इस टॉपिक पर एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है एच आर थर्टीन आले, खरगोश दोबारा बच्चा जन्म कब देता है?
दोस्तों जब आप खरगोश को मेटिंग कराएंगे, क्रॉसिंग कराएंगे, तो उससे ठीक 28 से 34 दिन या 35 दिन के अंदर खरगोश बच्चे जन्म देता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है ममता कुमारी। तो दोस्तों ये कमेंट बहुत ही मुझे फनी लग रहा है, तो आइए पढ़ते हैं। मेरा Khargosh Do Bar Mar Gaya. दोस्तों बचपन से मैं यही सुनता आ रहा हूँ कि जिसके अंदर आत्माएं हैं वो सिर्फ एक बार ही मर जाते हैं और एक बार ही जन्म लेते हैं, ठीक है। तो आज मैं पहली बार सुन रहा हूँ कि खरगोश दो बार मर गया। तो इस मामले में आपका क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए। दोस्तों अगर आप कुछ कमेंट्स करना चाहते हैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि सोच समझ कर क्वेश्चंस कीजिए, क्योंकि पब्लिकली हो जाते हैं। तो मैं आपको छोटा नहीं करना चाहता हूँ ममता कुमारी, लेकिन आपको आगे गलती ना हो इसलिए हमने इस कमेंट को थोड़ा फाइनली बताया। तो प्लीज़ कमेंट करने से पहले थोड़ा सोच समझ कर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गया है सबांग रंगरेज, उन्होंने क्वेश्चंस किया है। दोस्तों ये क्वेश्चंस नहीं है, मेरा ही तारीफ है, तो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। भाई आपसे सही रैबिट्स के बारे में कोई नहीं जानकारी देता, मैं आपका चैनल लोगों को सब्सक्राइब करने को कहता हूँ क्योंकि आप वीडियो अच्छी बनाते हो। तो मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है क्योंकि दोस्तों मुझे अब भी पता चला कि मेरे वीडियो से लोगों का हेल्प होता है। तो कमेंट करने के लिए Thank You. नेक्स्ट पढ़ते हैं। हो सकता है कि इंशाल्लाह आपके एक मिलियन सब्सक्राइबर हो जाए। वाह क्या बात है, तो जल्दी से हो जाए ये भी मैं चाहता हूँ। आगे बढ़ते हैं। थैंक्स फॉर वीडियोस बनाने के लिए एंड हैप्पी बर्थडे मेरी तरफ से। तो Thank You. थोड़ा लेट हो गया क्योंकि मेरा जो बर्थडे है वो फिफ्थ जनवरी में था। एंड मेरी तरफ से आपका गिफ्ट है, वीडियो को शेयर एंड लाइक करना। तो thank you so much and आप लोग भी वीडियो को एक लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों और भी कोई क्वेश्चंस हमने ड्रॉप नहीं किया है क्योंकि लोग सही से कमेंट करना शायद नहीं आता है, तो उन लोगों के लिए मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो अच्छी से हमको पूछिए, हम ज़रूर जवाब देंगे। ऐसा नहीं है कि आप जवाब नहीं देंगे, ज़रूर जवाब देंगे। तो अगर आपके मन में कोई खरगोश के बारे में जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में हमको पूछ सकते हैं, हम नेक्स्ट संडे आपको ज़रूर रिप्लाई देंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए, क्योंकि दोस्तों आप सबको ही पता है कि मैं खरगोश के बारे में ही वीडियोस बनाते हूँ। तो मिलते हैं दूसरी कोई वीडियो के साथ। खुश रहे, मस्त रहे, हमारे चैनल से जुड़े रहे। खुदा हाफिज़।